पाकिस्तान और तालिबान से जुड़ा हुआ। अमेरिका ने पाकिस्तान और तालिबान को धार्मिक स्वतंत्रता के हनन पर चिंता का विषय घोषित किया है।
One two three four five six.
अमेरिका ने कहा है कि पाकिस्तान और तालिबान को धार्मिक स्वतंत्रता का जो उनका वहां पर जो हनन होता है वो चिंता का विषय है। और अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने पाकिस्तान और तालिबान को सीपीसी के लिस्ट में रखा है। सीपीसी यानी country of particular concern for violating religious freedom की लिस्ट में शामिल किया है। और पहली बार ट्रंप प्रशासन ने, जो पिछले राष्ट्रपति थे, उन्होंने 2018 में पाकिस्तान में अल्पसंख्यकों की धार्मिक स्वतंत्रता के उत्पीड़न पर चिंता जताई थी। बाइडेन प्रशासन ने ट्रंप के सीपीसी के लिस्ट को लगभग बरकरार रखा है, उन्होंने उसमें कोई फेरबदल नहीं किया है। बाइडेन प्रशासन ने तालिबान सहित IS, Boko हराम और अन्य चरमपंथी तंजीमों को चिंता की विषय की सूची में डाला है। अल्पसंख्यकों के धार्मिक आज़ादी को लेकर इन मुल्कों में हो रहे भेदभाव पर सभी चिंता व्यक्त कर रहे हैं और अमेरिका ने पाकिस्तान और तालिबान के इस धार्मिक भेदभाव पर चिंता जताई है। उनका कहना है कि पाकिस्तान और जो तालिबान है वहां पर धार्मिक उत्पीड़न हो रहा है। यह भी बात समझने की है कि पाकिस्तान और तालिबान को एक ही साथ तौला गया है। इसमें एक बात और आपको खबर मैं इसमें जोड़ दूं कि कम से कम 10 मुल्क ऐसे हैं जिनको इसमें धार्मिक उत्पीड़न जहां पर होता है इस लिस्ट में रखा गया है। भारत इसमें शामिल नहीं है, इसलिए भी बहुत सारे लोगों को दिक्कत हो रही है। हमारे साथ में हमारे सलाहकार संपादक विनोद मिश्र हमारे साथ जुड़ रहे हैं। विनोद जी, सबसे पहले तो बताइए कि किस तरह से ये जो पाकिस्तान और तालिबान को एक साथ क्लब किया है, कहीं ना कहीं एक बार फिर से एक्सपोज हुआ है पूरी दुनिया के सामने पाकिस्तान, और हमेशा दूसरों की बात करता रहता है, कश्मीर की बात करता रहता है। अब साफ कहा गया है कि वहां पर धार्मिक स्वतंत्रता नहीं बल्कि धार्मिक उत्पीड़न किया जा रहा है लोगों का वहां।
यस निखिल, आपने बहुत सही कहा। और ये जो आज का आपकी जो रिपोर्ट है अमेरिकी प्रशासन का, खास करके विदेश मंत्री ने खुद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये जानकारी दुनिया को दी है कि जो 10 कंट्री को, जो कंट्री का पर्टिकुलर कंसर्न की सूची में रखा गया है, उसमें पाकिस्तान और चीन का भी नाम है।
जी। हम्म।
पाकिस्तान और चीन के नाम से ये बात तो कम से कम कई लोगों को, खास करके अगर आप देखें तो आज बीबीसी ने भी इस पर एक रिपोर्ट की है और उसने एक तरह से आश्चर्य व्यक्त किया है कि इसमें भारत का नाम नहीं है।
हम्म।
और भारत किस लिए, तो भारत को पिछले साल जो आपने देखा होगा कि सीएए के नाम पे जो प्रोपेगेंडा किया गया था, इसलिए वो लोगों का एक ये कंसर्न था कि इसके नाम पे इस सूची में भारत का भी नाम होगा।
हम्म। हम्म।
लेकिन अमेरिकन प्रशासन ने अपने एक बुद्धिमत्ता दिखाते हुए इस सारे प्रोपेगेंडा को दरकिनार करते हुए कम से कम पाकिस्तान को यह आईना दिखाया है और अफगानिस्तान में उस तालिबान के रजीम को आईना दिखाया है, जिसमें वो कहा गया है कि आपके यहाँ माइनॉरिटी पे धार्मिक स्वतंत्रता को लेकर जो उनका उत्पीड़न हो रहा है, उनके साथ जो भेदभाव हो रहा है, उसको वो रोके।
हम्म। हम्म। हम्म।
और दुनिया में ये बात अब साबित हो गया है कि इमरान खान चाहे भारत के रेफरेंस को लेकर सोशल मीडिया प्रोपेगेंडा को अपने ट्विटर हैंडल से टैग करें, लेकिन वो शायद पाकिस्तान के अपने जो होने वाली घटना है, आप हैरान हो जाएंगे निखिल कि हर साल कम से कम एक हज़ार से ज़्यादा जो माइनॉरिटी के बच्चे हैं, लड़कियां हैं खास करके, उनकी जबरन शादी होती है, उनका धर्म परिवर्तन होता है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और वहाँ पाकिस्तान के कोई भी अदालत इस चीज़ के लिए तैयार नहीं होता है कि उनको एक धार्मिक की जो स्वतंत्रता है उसकी आज़ादी की उनकी रक्षा हो जाए। तो इस तरह से ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन कई इंटरनेशनल फोरम पे इसकी चर्चा हुई है, लेकिन पाकिस्तान की तरफ से कोई ऐसी कार्रवाई नहीं हुई है। पिछले कई वर्षों में आप जिया के समय से आप देखें कि जो ब्लास्फेमी लॉ था उसका टारगेट सीधे सीधे वहाँ के माइनॉरिटी ऑर्गेनाइजेशन बने हैं। अब आप देखिए कि संतानवे परसेंट के लोग जो पाकिस्तान में हैं वो इस्लाम मानने वाले हैं, बाकी कुछ ही तीन परसेंट के लोग हैं जिसमें हिंदू हैं, क्रिश्चियन हैं, सिख हैं, ईसाई के साथ साथ अहमदिया है और ये छोटे छोटे ग्रुप हैं। लेकिन उन लोगों की हालत क्या है आज, उसमें से कई लोग जिनकी आवाज़ कुछ अपनी आवाज़ बनाने की कोशिश करते हैं, या तो उनको ब्लास्फेमी के कानून के अंतर्गत उनको जेल में डाला जाता है, उनको कई के लोगों को फांसी के फंदे के तख्ते पे पहुंचाने की कोशिश की जाती है। तो इस तरह की जो टेरर है, आप देखें कि पिछले सालों में कितने धार्मिक स्थानों जो हैं, चाहे हिंदुओं को हो या क्रिश्चियंस के धार्मिक स्थान हैं जिनको बॉम्बिंग किया गया है, उनको आग जलाया गया है। इन सब हालात में अमेरिका ने चिंता व्यक्त की है कि ऐसे जगहों पे ऐसे कंट्री को कम से कम जो एक रिलीजियस फ्रीडम है, लोगों की एक आज़ादी है, उसके उसकी रक्षा करनी चाहिए।
जी।
और इसी रक्षा करने के लिए जो विदेश मंत्री ने दस कंट्री का जो नाम गिनाया है वो मुझे लगता है कि आज की तारीख में काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
जी बिल्कुल इंपॉर्टेंट है।
निखिल,
और सबसे ख़ास बात है कि अभी तक जो एक प्रोपेगेंडा जिसकी बात आपने कही, जो भारत के खिलाफ किया जाता था, आपने कहा अभी सीएए का जिक्र किया कि उस दौरान बहुत किया जाता था और भारत में धार्मिक असहिष्णुता की बात उठाई जाती थी, उड़ाई जाती थी बल्कि ये कहा जाए। अब ये एजेंडा बदल गया है और जब भारत जैसे देश इसमें शामिल नहीं है, क्या प्रतिक्रिया है तमाम इस जो ये जो ऐसे देश हैं जो चाहते हैं कि भारत का इसमें नाम हो, चाहे वो पाकिस्तान हो या दूसरे देश हो?
देखिए ये चीज़ है, ये चीज़ मैं वही बात हम लोग बार बार कहते हैं कि वक्त बदले हैं और जो नैरेटिव्स हैं उसके नैरेटिव्स में अब जो भारत की बात है उसके दुनिया के मंचों पे अब सुनी जाती है।
जी।
पहले इस नैरेटिव्स की बात भारत की को काउंटर करने का मौका मिलता या था या नहीं मिलता था, या उसकी बातों को अनसुनी किया जाता था, लेकिन आज ये हालत नहीं है। आज अगर प्राइम मिनिस्टर मोदी दुनिया के मंचों पे जाके भारत की बात सुनाते हैं तो लोगों को भरोसा होता है। और इस भरोसे के साथ साथ आप यकीन कीजिए कि जिस तरह से प्रोपेगेंडा का एक माहौल बनता है, आप सोशल मीडिया का जो नैरेटिव्स है या प्रिंट के आप देखें कई बड़े अखबारें जो फॉरेन के अखबार हैं उनके जो नैरेटिव्स होते हैं, उसके नैरेटिव्स को इस बार खास करके अब अमेरिकी विदेश मंत्रालय की तरफ से जब ये रिपोर्ट आई है और जब ये सूची आई है सामने में, तो इतना डेफिनेट है कि वो उन चीज़ों को इस बार इग्नोर किया गया है जो चीज़ें सिर्फ नैरेटिव्स पे भारत को बार बार बदनाम करने की कोशिशें होती रही है।
जी। जी जी बिल्कुल।
निखिल,
तो यानी कि भारत की साख कम से कम इस मामले में एक मजबूत स्वतंत्र लोकतांत्रिक देश जिसमें सभी धर्मों का आदर होता है, सम्मान होता है, उस तौर पर पूरी दुनिया में बढ़ी है, इसमें कोई शंका नहीं है। और शायद आप यही कहना चाह रहे हैं। एक और सवाल जहन में उठता है विनोद जी कि जो ये धार्मिक स्वतंत्रता का हनन हो रहा है, जो धार्मिक उत्पीड़न हो रहा है, स्थिति बहुत ख़राब है, चाहे वो पाकिस्तान में ही क्यों ना हो, तालिबान में क्यों ना हो, किस तरह से इस स्थिति पर लगाम लगाई जा सकती है? वो दस देश जहां पर इसकी बात कही जा रही है, क्या ये पूरी दुनिया के कंसर्न है और किस तरह से दुनिया के लोग चाहेंगे कि ये ये स्थिति जो है कम से कम ना रहे?
नहीं निखिल, आपने बहुत सही सवाल किया है। आप ये देखिए कि पिछले तालिबान के रूल हुकूमत जब से अफगानिस्तान में आई है, आप देखेंगे कि हर फ्राइडे को जुम्मे के दिन खास करके शिया के मस्जिदों में हमले होते हैं। हर जुम्मे के दिन आप देखेंगे कि शिया के किसी भी जो असेंबली है उसमें अटैक होता है और इस अटैक में 10-20 लोग मारे जाते हैं। और ये अगर इस तरह की चीज़ें हो रही है तो ऑब्वियसली ये बात सामने दुनिया के सामने में आ रही है कि धार्मिक स्वतंत्रता की आज़ादी वहाँ मुस्लिम के जो भी दूसरे कम्युनिटी है उनको नहीं मिल रही है। तालिबान को लेके जो लोगों का कंसर्न है वो इसी बात को लेके है। इसी बात को लेके जो दूसरे ऑर्गेनाइजेशन है, चाहे आईएस हो या बोको हरम हो, इस तरह के जो ऑर्गेनाइजेशन को इसमें लाया गया है, तो ये साफ साफ है, दुनिया इस बात को देख रही है कि उनमें कोई एक टॉलरेंस नहीं है इन चीज़ों को लेके कि दूसरे जो आस्था है, दूसरे जो विश्वास है, उस विश्वास को भी एक आज़ादी है, उस विश्वास को भी अपनी मान्यता है और उसकी मान्यता की रक्षा हो, यही बात पाकिस्तान को बताने की कोशिश की गई है।
जी।
निखिल
जी, एक चलते चलते एक और आखिरी सवाल का जवाब दीजिए, पाकिस्तान के लिए कितना बड़ा झटका है? हमारे ख्याल से तालिबान तो ये समझ ही रहा होगा, पाकिस्तान के लिए कितना बड़ा, कितनी बड़ी मुसीबत, कितना बड़ा झटका?
निखिल, कम से कम ये बात दुनिया को माननी चाहिए कि एज ए सिविलाइज्ड नेशन, जो कभी भी अपने को एक सिविलाइज्ड नेशन कहते हैं और यूनाइटेड नेशन के चार्टर पे जिनका भी सिग्नेचर है, तो कम से कम इस बात के लिए उनको ये बात समझना चाहिए कि दुनिया के किसी भी देश में लोगों की अपनी आस्था, लोगों के अपने विश्वास का हनन होगा तो दुनिया इस पे सवाल करेगा। पाकिस्तान का जो ब्लास्फेमी लॉ है वो कम से कम आज की तारीख में जो वहाँ के माइनॉरिटीज़ हैं, वहाँ के जो अल्पसंख्यक हैं, उनकी धार्मिक आज़ादी और उनकी स्वतंत्रता पे एक सबसे बड़ा हनन है। तो पा, पाकिस्तान को एज ए डेमोक्रेटिक नेशन अपने सारे लोगों को, जो भी अब माइनॉरिटी बच गए हैं, जो भी अब अल्पसंख्यकों में तादाद इतनी लगातार कम होती जा रही है, सबसे बड़ी बात निखिल, दुनिया को ये बात समझना चाहिए कि जब सीएए भारत लगाया था और कानून लाया था और दुनिया में इस तरह का प्रोपेगेंडा किया गया था, आज ये दुनिया मानने के लिए कम से कम इस बात पे कन्विंस है कि अगर अफगानिस्तान में जिस तरह से सिखों के साथ ज्यादती हुई, हिंदुओं के साथ ज्यादती हुई, अगर यहाँ पे सीएए जैसे कानून ना होते तो फिर वो लोग कहाँ जाते। तो ये एक बात साफ है कि दुनिया को बात समझनी चाहिए कि धार्मिक स्वतंत्रता की बात जहाँ भी कहीं होगी, भारत का एक आदर्श है, भारत की ये परंपरा है कि यहाँ हर आस्था और हर विश्वास की हमेशा सम्मान किया जाता है। निखिल।
बिल्कुल, हर आस्था, हर सम्मान का भारत में स्वागत किया जाता है और पाकिस्तान को आईना दिखाया है अमेरिका ने, उसको उस लिस्ट में शामिल किया है जिसमें उसका कहना है कि धार्मिक उत्पीड़न किया जा रहा है लोगों का। बहुत शुक्रिया विनोद जी इस तमाम बातचीत और जानकारी के लिए, इस चर्चा में शामिल होने के लिए।